नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आप सभी को मेरे परिवार की तरफ से और मेरे तरफ से परिवार वालों को गणपति पूजा की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएँ।
आपके से।
जैसा कि दोस्तों, मैंने यूट्यूब चैनल पे कंटेंट डालना शुरू कर दिया है, तो मैं उम्मीद करूंगा कि आप मेरे वीडियो से जुड़े रहें और अपनी ज़िंदगी में बदलाव करते रहें। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि आज की भागदौड़ की ज़िंदगी में महंगाई इतनी तेज़ी से बढ़ रही है, बेरोज़गारी इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है कि हमारे पास सोचने समझने का टाइम नहीं रहा। तो मैं दोस्तों कहना चाहूँगा कि हमें क्या करना होगा कि अभी तक आपने जो भी अपनी ज़िंदगी में किया वो मायने तो रखता है, ठीक है, लेकिन इतना काम करने के बावजूद भी आपकी ज़िंदगी में वैल्यू ऐड नहीं हो रहा है। आप जो ज़िंदगी में पाना चाह रहे हैं, हासिल करना चाह रहे हैं, अगर वो आपको नहीं मिल पा रही है दोस्तों, तो हमें अभी भी हमारे अंदर बहुत सारी कमियां हैं, उसे दूर करना होगा। तो दोस्तों, इसे दूर करने के लिए हमें करना क्या होगा, हमें प्रतिदिन खुद के ऊपर में बहुत ज़्यादा काम करना होगा। एटलीस्ट कम से कम दो से तीन घंटा सुबह शाम आपको खुद के माइंडसेट पे काम करना होगा। आपको खुद को बतलाना होगा कि आपका जन्म क्यों हुआ है और आप इस ज़िंदगी में करना क्या चाहते हैं। आप अपनी खुशियों को पूरा करना ही है, साथ में अप-, अपने परिवार की जिम्मेदारियों को भी उठाना है। तो दोस्तों, मैंने आपको बतलाया था पिछले वीडियो में कि हमें बुक रीडिंग करना शुरू करनी चाहिए। तो दोस्तों, जिन लोगों ने भी मेरे वीडियोस को फॉलो कर रहे हैं, तो आप कमेंट में बतलाइएगा कि कितने लोगों ने किताब पढ़ना शुरू किया और पहली किताब उन्होंने क्या पढ़ा, और छोटा सा इन शॉर्ट में आप ये भी बतलाइएगा कि आपने उस किताब से क्या सीखा। दोस्तों, मैं गारंटी देता हूँ कि अगर अभी तक आपने किताब पढ़ना नहीं शुरू किया है तो किताब पढ़ना ज़रूर। दोस्तों, हमारी ज़िंदगी में जितने सारे उतार चढ़ाव हो रहे हैं उसका क्रेडिट जाता है भगवान को। लेकिन दोस्तों, भगवान ने हमें बहुत ही बहुत ही कीमती, मतलब अद्भुत हमें शक्ति दी है, जिससे हम अपनी ज़िंदगी को बदल सकते हैं, समझ सकते हैं कि हम कितना वक्त अपना बर्बाद कर रहे हैं और आज हम जो कर रहे हैं इससे हमें कल क्या होगा। तो सब कुछ भूल कर दोस्तों, प्रतिदिन कम से कम एक से दो घंटा खुद पे काम करना शुरू कर दें और बुक रीडिंग करना शुरू करें। दोस्तों, मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि अगर आपके पास किताब खरीदने का भी पैसा नहीं है तो कम से कम आप यूट्यूब पे जाके rich dad and poor dad का जो बुक रीडर क्लब का जो किताब होगा उसे आप सुनना शुरू कर दें। जी हाँ दोस्तों, अगर आप सिर्फ इस हैबिट को प्रतिदिन रात को सोने समय अगर आप ध्यानपूर्वक इसे एयरफोन के माध्यम से सुनते हैं, आधा से एक घंटा टाइम देते हैं, सिर्फ बुक रीडिंग को ही सुनना शुरू करते हैं दोस्तों, तो वाकई में आपकी ज़िंदगी में बहुत ही बड़ा परिवर्तन आएगा। क्योंकि दोस्तों, आपको नहीं पता है कि किताब के अंदर कितने सारे गुण हैं, क्योंकि बड़े-बड़े महारथी लोगों ने ज़िंदगी को समझा है, जाना है, अपना तीस से चालीस साल का अनुभव है जिसे एक किताब में पैक कर दिया है। अभी के टाइम में हज़ारों लाखों किताब है दोस्तों, जिसे आप पढ़कर अपनी हज़ारों गलतियों को आसानी से सुधार सकते हैं साथ ही में आप उनके अनुभव को बहुत ही कम समय में समझ कर अपनी ज़िंदगी में उतार कर बहुत ही कम समय में आगे बढ़ सकते हैं। ऐसे ऐसे दिग्गज लोग हैं दोस्तों, जिन्होंने जब भी जिस समय अपना होश को संभाला बड़ी बड़ी कहानियाँ इतिहास को रच के रच दिया दोस्तों बड़ी बड़ी कंपनियाँ को खड़ा कर दिया। तो दोस्तों, ज़्यादा लेट नहीं हुआ है। मैं आप लोगों से दरख्वास्त करूँगा कि कम से कम अपनी दैनिक ज़िंदगी में बुक रीडिंग करना शुरू कर दें, उससे ज़िंदगी हंड्रेड परसेंट बदलेगी। दोस्तों, इस तरीके से अगर आप अपनी ज़िंदगी को अमल में लेकर आते हैं, प्रतिदिन सही समय पे उठते हैं, ठीक है, अगर आप सुबह के समय उठना शुरू कर दें, एक से दो घंटा खुद के प्रति दें, रेगुलर एक्सरसाइज करें, मेंटल फिटनेस पे काम करें, साथ में बुक रीडिंग करना शुरू करें और अपने दिन का रूटीन बना लें कि हमें प्रतिदिन करना क्या है, कैसे करना है और इसका शेड्यूल क्या रहेगा, शाम को क्या रिजल्ट आने वाला है। रोज़ रात सुबह से लेकर रात का रूटीन बनाएँ और इसके सुबह से रात की प्लानिंग कर लें और प्रतिदिन रात में सोने से पहले आप देखें कि आज आपने क्या किया, इससे रिज़ल्ट क्या आया। तो आप दोस्तों बूंद बूंद से घड़ा भरता है, इसी तरीके से आपकी ज़िंदगी का निर्माण होगा दोस्तों और आप आगे बढ़ पाइएगा। मैं को, कोई लिखा बात आपसे नहीं शेयर कर रहा हूँ, मैं प्रैक्टिकल लाइफ की बातें शेयर कर रहा हूँ। बहुत सारे कंटेंट मैं धीरे धीरे शेयर करूँगा आपसे, जिससे जिसके जिसके बाद आपकी ज़िंदगी वाकई में इम्प्रूव होगी। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, लेकिन मेरी जो बात है उसे ज़रूर ध्यानपूर्वक रखें और काम करना आज से शुरू करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और अपने परिवार का ख्याल रखें। धन्यवाद। Thank you.